हेलो एवरीवन, तो देखिए आज एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर 14 Factorisation. ठीक है, Exercise 14.1 से स्टार्ट करते हैं, Question number 1 करते हैं। Find the common factors of the given terms. तो देखिए कॉमन फैक्टर्स का मतलब है, कॉमन फैक्टर्स का मतलब जैसे यहाँ पर ये दो टर्म है, इन दोनों में क्या क्या कॉमन है वो हमें यहाँ लिखना है। तो देखिए पार्ट फर्स्ट में यहाँ पर ये दो टर्म दे रखे हैं, एक ट्वेल्व एक्स एक थर्टी सिक्स। तो देखिए कैसे इनमें हम कॉमन फैक्टर निकालेंगे। पहले तो हम यहाँ लिख देते हैं ट्वेल्व एक्स, ठीक है, और दूसरा जो नंबर है यानी कि दूसरा जो टर्म है थर्टी सिक्स, उसको हमने यहाँ नीचे लिख दिया। अब देखो ट्वेल्व एक्स के जो फैक्टर होंगे वो हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। आप थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद आप क्वेश्चन देख के ही इनके कॉमन फैक्टर निकाल सकते हो। अब क्योंकि ये पहला ही क्वेश्चन है तो मैं यहाँ आपको बेसिक तरीके से या फिर एकदम बेसिक से आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ट्वेल्व एक्स को आप कैसे लिखेंगे, तो ट्वेल्व के आप प्राइम फैक्टर निकाल लो। ट्वेल्व को लिखा तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, ठीक है, टू के टेबल में ट्वेल्व चला जाएगा, सिक्स जा, अब टू के टेबल में सिक्स भी चला जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, ये थ्री वन जा, ठीक है। तो ये इसके प्राइम फैक्टर हो गए, यानी कि ट्वेल्व एक्स को हम कैसे लिख सकते हैं, two into two into three, और ये एक्स अलग है तो एक्स को भी हम मल्टीप्लाई में लिख देंगे इंटू एक्स, ठीक है। थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के भी हम इसी तरह से प्राइम फैक्टर निकाल लेते हैं, ठीक है। थर्टी सिक्स के निकाल लेते हैं, तो इसको भी हम टू से डिवाइड कर सकते हैं, टू के टेबल में चला जाएगा ये, टू के टेबल में एटीन बार चला जाएगा, टू एटीन जा थर्टी सिक्स, ठीक है। अब टू के टेबल में एटीन भी चला जाएगा, टू नाइन जा एटीन, ठीक है। अब ये नाइन टू के टेबल में तो जाएगा नहीं, थ्री से कर देते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है। ये थ्री थ्री के टेबल में चला जाएगा, थ्री वन जा थ्री, तो ये इसके प्राइम फैक्टर आ गए। तो थर्टी सिक्स को हम क्या लिखेंगे, two into two into three into three, three into three. अब आपको यहाँ देखना है कि जो इनमें कॉमन कॉमन आ रहे हैं, जो इनमें दोनों में सेम है, जैसे कि यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है, तो एक तो आ गया हमारा फैक्टर टू, और यहाँ पर भी टू है, ये भी एक और आ गया हमारा टू, और एक आ गया हमारे यहाँ पे थ्री, ठीक है। तो कॉमन फैक्टर इक्वल टू क्या आ जाएगा, सी एफ मैं यहाँ लिख देता हूँ, सी एफ मतलब यहाँ पर कॉमन फैक्टर, आप इसे पूरा लिख सकते हैं। तो एक तो आ गया ये टू, जो कॉमन है उनमें से दोनों नहीं लिखने, उसमें से एक ही लिखना है। तो टू इंटू इसकी जगह हम एक लिखेंगे यानी टू और इंटू थ्री, ठीक है। और तो कुछ कॉमन है नहीं है, हमें हमेशा वो नंबर लेना है जो दोनों में सेम हो, और तो कोई सेम है नहीं है। तो अब क्या करेंगे, अब इनको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। तो ट्वेल्व ही इसका आंसर आ गया, यानी कॉमन फैक्टर इसमें क्या आ गया, ट्वेल्व। अब मैं आपको डायरेक्ट बताता हूँ डायरेक्ट आप कैसे निकालना है। तो देखो जैसे यहाँ पर ये दो टर्म है, एक ट्वेल्व एक्स एक थर्टी सिक्स। आप इन दोनों में से पहले देखो कि कौन सी इसमें छोटी टर्म है, जैसे यहाँ पर है ट्वेल्व, तो सबसे पहले आप ये चेक कर लो क्या ट्वेल्व के टेबल में ये आता है थर्टी सिक्स, बिल्कुल आता है, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स होता है, तो नंबर हमारा यहीं पे मिल गया, कॉमन फैक्टर क्या मिल गया, ट्वेल्व, ठीक है।
आगे देखते हैं, आगे मैं आपको और तरीका बताऊंगा और आसान तरीके से निकालना बताऊंगा, ठीक है। पार्ट सेकंड देखते हैं। देखो यहाँ पर ये दो टर्म है, एक टू वाई और दूसरा ट्वेंटी टू एक्स वाई, ठीक है। तो पहले हम यहाँ लिख देते हैं, पहले क्वेश्चन की तरह ही एक जगह लिख दिया हमने टू वाई और दूसरा ट्वेंटी टू एक्स वाई, तो ट्वेंटी टू एक्स वाई को भी हमने यहाँ पर ऐसे ही लिख दिया। अभी जैसे मैंने आपको डायरेक्ट तरीका बताया, जैसे टू की टेबल में ट्वेंटी टू आता है तो जो छोटा नंबर होता है वही इन दोनों में कॉमन फैक्टर आ जाएगा। अब इसको जैसे मैंने आपको यहाँ मेथड बताया उसी के तरीके से यहाँ भी एक बार निकाल देते हैं, ठीक है। यहाँ इक्वल लगा देते हैं, टू वाई को आप क्या लिख सकते हैं, टू इंटू वाई, ठीक है। ट्वेंटी टू एक्स वाई इसको आप कैसे लिखेंगे, देखो ट्वेंटी टू क्या होता है, टू इंटू इलेवन, ये दोनों ही प्राइम नंबर है तो आपको यहाँ प्राइम फैक्टर निकालने की जरूरत नहीं है, आपको जब डायरेक्ट कर सकते हो तो डायरेक्ट आप इस तरह से लिख देना टू इंटू इलेवन, और एक्स वाई है तो इंटू एक्स इंटू वाई, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख के ही आसानी से बता सकते हो कि इसके क्या कॉमन फैक्टर्स होंगे। देखो यहाँ टू है, यहाँ भी टू है, तो एक नंबर तो हमारा यही मिल गया, क्या टू, और देखो इलेवन यहाँ तो है नहीं तो सिर्फ टू आ गया। अब यहाँ पे जो वेरिएबल्स हैं एक्स वाई, इनमें देख लेते हैं, यहाँ पर भी वाई है, यहाँ पर भी वाई है, तो एक हमें वाई मिल गया कॉमन, ठीक है। तो टू और यहाँ पे आ गया साथ में वाई, तो यही हमारा कॉमन फैक्टर इसका आ गया सेकंड पार्ट का। पार्ट सेकंड कंप्लीट हो गया, अब करेंगे पार्ट थर्ड। पार्ट थर्ड में भी देखिए दो टर्म है, एक फोर्टीन पी क्यू, दूसरा twenty eight P square Q square. इसको भी हम यहाँ पे इसी तरह से लिख देते हैं, तो फोर्टीन पी क्यू को हम लिख देते हैं फोर्टीन पी क्यू, और ऐसे दूसरा है twenty eight P square Q square, ठीक है। अब यहाँ पर आप इनके जब कॉमन फैक्टर निकालेंगे तो देखो आगे बढ़ने से पहले आप यहीं देखो, ये फोर्टीन है, ये ट्वेंटी एट है, फोर्टीन की टेबल में ही ट्वेंटी एट आता है, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, ठीक है। तो नंबरों की अगर बात करें तो फोर्टीन कॉमन आ जाएगा। मैं आपको यहाँ पे एक बार लिख के बताता हूँ, फोर्टीन आ गया इंटू पी क्यू यानी पी इंटू क्यू, ऐसे ही twenty eight P square Q square, twenty eight को आप डायरेक्ट लिखेंगे क्या, फोर्टीन इंटू टू, ठीक है। इसके प्राइम फैक्टर करने की जरूरत नहीं है, जब हमें पता पड़ेगा कि फोर्टीन की टेबल में आएगा ये ट्वेंटी एट, तो यहाँ पे फोर्टीन इंटू टू लिख दो, क्योंकि हमें जो मैक्सिमम जो कॉमन होता है वो चाहिए होता है, ठीक है। तो fourteen into two, P square Q square, P square Q square को हम क्या लिखेंगे, पी इंटू पी, ये तो हो गया पी स्क्वायर, क्यू स्क्वायर को हम क्यू इंटू क्यू लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कॉमन देखें तो नंबर तो आ गया हमारा फोर्टीन, ठीक है। यहाँ पर देखो पी है, यहाँ पर भी पी, एक आ गया हमारा पी, इसी तरह से देखो यहाँ पर एक क्यू है, यहाँ पर भी एक क्यू है, एक आ गया हमारा क्यू। तो यहाँ पर अगर आंसर की बात करें तो देखो नंबर तो आ जाएगा हमारा क्या फोर्टीन, अब इसी के साथ वेरिएबल भी लिख देंगे मल्टीप्लाई में, तो एक आ गया पी और एक आ गया क्यू, तो फोर्टीन पी क्यू, ये इसका आंसर आ गया, ठीक है। पार्ट फोर्थ देखते हैं, एक है two x three x square, तीसरा फोर, तो हम यहाँ इसी तरह से इन टर्म को लिख देते हैं, टू एक्स लिख दिया, थ्री एक्स स्क्वायर लिख देते हैं और लिख देते हैं लास्ट में फोर, ठीक है।
अब अगर यहाँ पे कॉमन फैक्टर की मैं बात करूं तो देखो टू है, ये थ्री है, ये फोर है, इनके पहले अगर आप चाहो तो प्राइम फैक्टर लिख दो, यानी कि टू इंटू एक्स, इस तरह से इनके फैक्टर करके लिख दिए। थ्री एक्स स्क्वायर को आप कैसे लिख सकते हैं, three into x into x, ठीक है। फोर को आप कैसे लिखेंगे, फोर को आप टू इंटू टू लिख सकते हैं, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं लिख सकते। अब देखिए यहां पर अगर देखा जाए तो कोई भी नंबर कॉमन नहीं है। अब आप बोलेंगे कि यहाँ पे तो टू है, यहाँ पे भी टू है, तो क्या ये कॉमन फैक्टर है? नहीं है। क्यों? क्योंकि तीनों में होने चाहिए सेम, सेम टर्म हमारे, सेम नंबर हमारा तीनों में होना चाहिए, लेकिन टू तो सिर्फ दो में है ना, तो इसलिए ये भी नहीं होगा। थ्री तो थ्री तो सिर्फ इसी में ही है। अगर हम बात करें एक्स की तो एक्स भी सिर्फ ये दो में है, तीसरे में नहीं है, तीनों में होने चाहिए। तो देखो यहाँ पे कॉमन फैक्टर कुछ भी नजर नहीं आ रहा हमें, तो क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पे सब में अगर मैं यहाँ इंटू वन कर दूं, यहाँ पे भी इंटू वन कर दूं, यहाँ पे भी इंटू वन कर दूं, तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। इंटू वन करने के बाद ये टर्म सेम रहेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं होता, तो हमारा आंसर आ जाएगा वन, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है कि जब कुछ भी कॉमन फैक्टर ना हो तो आंसर आता है कॉमन फैक्टर क्या, वन, ठीक है। तो पार्ट फोर्थ हमारा कंप्लीट हो गया। अब करते हैं पार्ट फिफ्थ। पार्ट फिफ्थ में देखिए यहाँ पर तीन टर्म है, ठीक है। तो यहाँ से भी हम कॉमन फैक्टर निकाल लेते हैं। पहले तो हम यहाँ पे लिख देते हैं सिक्स ए बी सी, दूसरा twenty four A B square और तीसरा टर्म है ट्वेल्व ए स्क्वायर बी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कॉमन फैक्टर की तो देखिए आप यहाँ आसानी से देख सकते हैं कि तीनों नंबर सिक्स, ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व तीनों नंबर सिक्स के मल्टीपल हैं। तो देखिए सिक्स ए बी सी को आप क्या लिख सकते हैं, six into A into B into C, ठीक है। ट्वेंटी फोर को भी आप लिख सकते हैं six into four, six four जो ट्वेंटी फोर होता है ना, into A into B square को क्या लिखेंगे, बी इंटू बी। ट्वेल्व क्योंकि ये भी सिक्स की ट्वेल्व में आता है तो इसको भी आप लिख देंगे सिक्स इंटू टू, और ए स्क्वायर को हम लिख, आप लिखेंगे ए इंटू ए और बी को ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। अब आप देखिए सिक्स तीनों में है तो कॉमन फैक्टर जब आप निकालेंगे तो देखो जो तीनों में है कॉमन उसको आप लिखेंगे, यानी कि एक तो आ गया सिक्स, और हम नंबर देखें तो टू फोर ये तो है नहीं कॉमन तो इसको छोड़ देंगे। ए देखो ए यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो एक आ गया हमारा ए। इसके अलावा बी देखो यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, एक आ गया इसके साथ में बी, ठीक है। इसके अलावा देखो सी तो है नहीं, तो यही हमारा कॉमन फैक्टर आ गया, यानी कि सिक्स ए बी, यही इसका आंसर आ गया, ठीक है। आप यहाँ पर भी देख कर डायरेक्ट आंसर निकाल सकते थे। देखो सिक्स, ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व ये तीनों नंबर हमारे सिक्स से ही डिविजिबल हैं, तो सबसे छोटा नंबर जो होगा वही हमारा कॉमन फैक्टर होता है। तो छोटे नंबर की अगर हम बात करें तो देखो जैसे यहाँ बी है, यहाँ बी स्क्वायर है और ये बी है, ये जो तीनों वेरिएबल में सबसे छोटा हमारा क्या है, वी, बी।
तो यहाँ पर जो वेरिएबल कॉमन आ गया, क्या आ गया, बी आ गया। उसी तरह से ए स्क्वायर, ए और ए, यहाँ पर भी सबसे छोटा ए है, ठीक है। तो जो सबसे कम पावर वाला जो नंबर होता है वही कॉमन होगा हमारा तीनों में, ठीक है। तो सिक्स ए बी इसका आंसर आ गया। पार्ट सिक्स्थ देखते हैं, देखिए यहाँ पर sixteen x cube comma minus four x square comma thirty two x, इनको हम यहाँ लिख लेते हैं सिक्सटीन एक्स क्यूब, दूसरा number minus four x square, तीसरा नंबर थर्टी टू एक्स, ठीक है। आप यहाँ पर जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया था नंबर हमारा जो कॉमन होगा, जो सबसे छोटा नंबर जो कॉमन होगा, यानी सबसे छोटा नंबर जिसकी टेबल में तीनों आ जाएं, एक तो वही कॉमन फैक्टर आ जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर देखो आना चाहिए क्या, फोर, क्योंकि फोर के टेबल में सिक्सटीन आता है और फोर की टेबल में ही थर्टी टू आता है। और एक्स स्क्वायर, एक्स क्यूब और एक्स, इन तीनों में अगर मैं बात करूं तो सबसे छोटा नंबर कौन सा है, एक्स। सबसे छोटा वेरिएबल क्या है, एक्स, क्योंकि इन तीनों में सबसे कम पावर एक्स की ही है। तो आंसर क्या आ जाना चाहिए इसका, फोर एक्स, ठीक है। तो देखो पहले इसको मैं आपको एक बार एक्सपेंड करके आंसर निकालता हूँ। सिक्सटीन एक्स क्यूब को आप लिखेंगे four into four x cube, यानी x into x into x, ठीक है। माइनस फोर एक्स स्क्वायर को आप क्या लिखेंगे, minus four into x into x, ठीक है, एक्स स्क्वायर यानी एक्स इंटू एक्स। इसी तरह से थर्टी टू एक्स को आप कैसे लिखेंगे, फोर एट या थर्टी टू होता है, तो four into eight into x, ठीक है। तो ये फोर के टेबल में ही आ रहे हैं तीनों, इसलिए फोर फोर को हमने पहले लिख दिया। तो देखो यहाँ पे आप कॉमन फैक्टर निकालेंगे तो देखो सबसे पहले जो नंबर है वो तो लिख देंगे, यानी कि फोर, फोर तीनों में आ रहा है। उसके बाद देखें एक्स यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तो आ गया एक्स। तो देखो जैसे मैंने आपको डायरेक्ट बताया था ओरली, उसी तरह से देखो इसका भी आंसर वही आया, कितना आ गया आंसर, फोर एक्स, ठीक है। तो पार्ट सिक्स हो गया, पार्ट सेवन्थ देखते हैं अब। अब देखते हैं पार्ट सेवन्थ। देखिए ten P Q, twenty Q R, thirty R P, इसको हम लिख देते हैं पहले टेन पी क्यू, दूसरा है ट्वेंटी क्यू आर और तीसरा नंबर है थर्टी आर पी। देखो इसके आप ऐसे ही कॉमन फैक्टर निकाल सकते हैं। देखिए देखो ये टेन है, ये ट्वेंटी है, ये थर्टी है, तीनों ही टेन की टेबल में आ रहे हैं। तो सबसे छोटा नंबर जो टेन है इसके ही मल्टीपल है ये दोनों। तो पहला इनमें जो नंबर की बात करें तो पहला नंबर तो आ गया हमारे यहाँ पर टेन, ठीक है, नंबर तो आ गया हमारा टेन। अब इनकी जो वेरिएबल की अगर बात करें तो देखो पी देखो क्या दूसरा है, ये यहाँ पर है, यहाँ पर नहीं है, तो पी नहीं हो सकता कॉमन फैक्टर। क्यू की अगर बात करें तो क्यू यहाँ पर है, यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पे नहीं है, ठीक है, तो क्यू भी नहीं हो सकता, तो कॉमन फैक्टर इसका सिर्फ टेन आ गया, ठीक है। आप इसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं। आखिरी पार्ट देखते हैं, पार्ट एट्थ। देखो यहाँ पर ये तीन नंबर है, three x square y cube, ten x square y square और तीसरा नंबर है six x square y square z, ठीक है। लिख लेते हैं तीनों नंबर को, three x square y cube, ठीक है, तीनों टर्म को लिख लेते हैं, सॉरी। दूसरा है ten x square y square, तीसरा है six x square y square और लास्ट में है ये साथ में जेड, ठीक है।
अब देखिए इनमें अगर मैं नंबर की बात करूं तो थ्री, ये टेन और ये सिक्स, इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि देखो सबसे छोटा नंबर है थ्री, अब थ्री के टेबल में या थ्री का मल्टीपल टेन तो है नहीं, ठीक है, तो यहाँ पे जो कॉमन नहीं है तो तीसरा वाला भी हम चेक करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये तीनों में आना चाहिए सेम, ठीक है। तो पहले मैं आपको एक बार ऐसे बता भी देता हूँ, थ्री और ये देखो x square x square x square, मैं बार बार एक्स इंटू एक्स नहीं लिखूंगा, डायरेक्ट यहाँ पे एक्स स्क्वायर लिख देते हैं और फैक्टर करने की इसको जरूरत नहीं है। वाई क्यूब, यहाँ पर वाई स्क्वायर, यहाँ पर भी वाई स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर और ये वाई क्यूब का मतलब वाई स्क्वायर इंटू वाई। आप लिखना चाहो तो आप पूरा लिख दो, या फिर वाई स्क्वायर इंटू वाई भी आप लिख सकते हो, आप तीन बार भी लिख सकते हो y into y into y, वैसे भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके आगे तो कुछ है नहीं, इसको देखते हैं। टेन के कोई फैक्टर नहीं हो सकते, यानी हो सकते हैं लेकिन थ्री के मल्टीपल में नहीं आएंगे ना, तो आप इसको कुछ मत करो, ऐसे ही लिख दो। एक्स स्क्वायर, क्योंकि ऊपर भी एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर लिख दो। नीचे वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर को वाई स्क्वायर ही रहने दें, ठीक है। चाहो तो आप जैसे मैंने इसका बताया y into y into y लिख सकते थे, इसका भी वाई इंटू वाई लिख सकते थे। अब क्योंकि हमें यहाँ दिख रहा है वाई स्क्वायर यहाँ पर है, वाई स्क्वायर यहाँ पर है, और वाई क्यूब भी क्या है, वाई स्क्वायर इंटू वाई होता है, तो एक वाई स्क्वायर हमें मिल जाएगा, तीनों में से मिल जाएंगे, इसलिए मैं यहाँ वाई स्क्वायर ऐसे ही रहने देता हूँ। सिक्स को हम क्या लिखेंगे, सिक्स भी हमारा देखो मैंने बता दिया, जैसे पहले थ्री की टेबल में तो आता है, तो आप चाहो तो इसे थ्री इंटू टू लिख सकते हो। अब लेकिन इनमें से कॉमन नहीं आएगा क्योंकि तीनों में होना चाहिए थ्री, यहाँ पर नहीं है, इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है, आप लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। एक्स स्क्वायर ऐसे ही आप लिख दो, एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर को आप ऐसे ही रहने दो, वाई स्क्वायर, और जेड को आप इसके साथ ऐसे ही रहने दो, ठीक है। अब देखो कॉमन फैक्टर अगर हम निकालेंगे तो देखो पहले तो मैंने आपको बता दिया कि नंबर तो हमारा कोई आएगा नहीं, ठीक है, नंबर तो कोई आएगा नहीं, तो इसको तो आप नंबर तो आप लिखेंगे नहीं। एक्स स्क्वायर यहाँ भी है, यहाँ भी और यहाँ भी है, तो यहाँ पर आ गया हमारा क्या, एक्स स्क्वायर। वाई की अगर बात करें तो y square y square y square, एक आ गया हमारे यहाँ पे वाई स्क्वायर, ठीक है। जेड की हम बात नहीं करेंगे क्योंकि सिर्फ एक में ही है, तो यही इसका आंसर आ गया, ठीक है। तो पार्ट एट्थ कंप्लीट हो गया और इसी तरह से Question number 1 हमारा कंप्लीट हो गया। आई होप कि आपको इस समझ में आया होगा। Okay, thank you.